पूरी अपडेट जानने के बाद कमेंट बॉक्स में आप ही बताईए ज़रूर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए यह जो पूरा मामला है हमारा सामने मुरादाबाद के जिला हस्पताल से आ रहा है जहां पर एमर्जनसी वाड में कुत्तों की भीड देखी गए जैसे कि आप लोग फोटोज देख पा रहे हैं एक एमर्जनसी बेड के ऊपर एक्चली में एक कुत्ता जो है वो बैठा हुआ है और इस दुरान ही इसकी फोटो जो है वो सोशल मेलिया पर काफिजदा वाइदल हो रही है बताया जारा है कि वहां की मरीजों की शिकायत है कि इन कुत्तों से हमें काफिजदा डर लगता है और ये कुत्ते जो है अराम से हॉस्पिटल के अंदर आती है घूमती है बैठ के उपर चड़ती है वहां पर आराम करती है और वहां पर किटानू जो है वो फिलाते है इस दुरान ही वहाँ पर वाड के बारे में भी जो की एक्चली में जो गार्ड है उसके बारे में भी बताया गया है कि गार्ड जो है वो काफिजा लापरवाही करता है और किसी को भी आने जाने कोई कोई भी हॉस्पिटल के अंदर आ रहा है जा रहा है उसको देखता नहीं ह कुट्टों को रोकता तक नहीं है, कुट्टे जो है यहाँ पर गंदगी फिलाते रहते हैं इस दुरान ही इस कुट्टे की फोटो जो है सोशल मीडिया पर काफिज़ा वाइदल हो रही है लोगों को कहना यह है कि हम परिशान हुए हुए है यहाँ पर मरीजों को डल लगता है कि कुट्टे उनको काटना ले पर जीला हस्पताल के प्रशासंद है वो कुछ भी नहीं कर रहे है जब वहाँ पर मैडिकल टीम से बात की गई तब उन्होंने यह चीज़ बताया है कि उपर कारवाई की जाएगी और जो भी दोशी पाया जाएगा उसके उपर सक्त सक्त कारवाई की जाएगी तो आई होप कैस आप लोगों को जानकारी काफिजा अपडेटी लगी होगी यहाँ पर ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि कोई भी हॉस्पिटल में कुट्टे आराम से घुश जाए वहाँ पर मरीज रहती हैं वहाँ पर उनको हाईजिन काफिज जदा मेंटेन करना होता है यह जो कि लावारिस कुट्ते हैं आगर आके बेट पर यहाँ पर बैठेंगे तो वहाँ पर किटानों तो जरूर होगे और आजकल के जमाने में जहाँ पर हमें हाईजिन काफिज जदा मेंटेन करना और वहाँ पर ऐसे काम हो तो आगे क्या ही बोलना है तो I hope guys आप लोगों को जानकारी काफिज अपडेटेर लगी होगी इसी के साथ मैं लेती हूँ इस आज़त बबाई टेक केर नमस्कार